नमस्कार दोस्तों मैं हो विनूत और आज हम आपको layout tab के paragraph option के अंतरगत, indent और spacing के सभी options की जानकारी दे रहे हैं यदि आपको document के लिए किसी text को right side या left side में थोड़ा सा खिसकाना हो, या किसी paragraph में लिखी lines के बीच space बढ़ाना या गटाना हो, या दो या दो से अधिक paragraph के बीच के space को बढ़ाना या गटाना हो, या फिर mirror indent को use करना हो, यह सब आप इस वीडियो में जानेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, indent option का use करने के लिए हमें कुछ paragraph की ज़रुवत पढ़ेगी, तो उसके लिए मैं यहाँ पर कुछ paragraph इंसेट कर लेता हूँ, इसके लिए हम टाइक करेंगे, जुकल 2, र, A, N, D, R, N लिखेंगे, shift के साथ bracket open और bracket close करके interface करेंगे, तो हमारे सामन यहाँ पर कुछ paragraph इंसेट हो जाएंगे, इसके बाद हम सभी paragraph को यहाँ पर control A करके select कर लेते हैं, और home tab में जाकरके यहाँ से justify कर देते हैं, justify करने से हमारे जो paragraph का sequence है, वो left और right side से, दोनों ही side से equal हो जाएगा, और इसके बाद हम इस paragraph पर click करते हैं, यानि पहले paragraph पर click करन left या right side में adjust करने के लिए use किया जाता है, जैसे अभी आप देखेंगे, यहाँ पर अभी 0 cm में दिखाई दे रहा है, जो हमारे पास अभी space यहाँ पर दिखाई दे रहा है, उसे margin कहा जाता है, margin के अलावा अगर आप extra space को increase या decrease करना चाते हैं, paragraph को left या right side में adjust करना चाते ह तो इसके लिए आपको यहाँ पर indent का use करना होगा, तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर first paragraph पर यहाँ पर click करेंगे, और यहाँ पर indent के left वाले option को हम यहाँ पर increase करेंगे, तो आप देखेंगे हमारे जो paragraph है, वो left side में यहाँ पर automatically adjust होता चला जा रहा है, इसके बाद य right indent का use कर सकते हैं, जैसे माली जी अब हम right side का use करना चाते हैं, तो right वाले को हम यहाँ पर increase करेंगे, तो आप देखेंगे हमारे जो paragraph है, वो right side में यहाँ पर automatically adjust हो रहा है, तो इस तरीके से आप paragraph के indent का यहाँ पर use कर सकते हैं, सबसे पहले हम इसे वापस से normal कर लेते हैं, ज पर press कर देंगे, तो आप देखेंगे, हमारा यह paragraph, second वाला paragraph normal हो चुका है, उसी तरीके से, इसको भी हम click करके यहाँ पर 1.3 जो हमारा centimeter हमने increase किया है, यहाँ पर भी हम zero type कर गेंगे, यहाँ पर enter कर देंगे, तो हमारा paragraph वापस से जैसा था, वैसा हो जाएगा, तो इसे कहते है, intent, कि बाद हम बात करते हैं, यहाँ पर spacing की, spacing आप देखेंगे, हमारे सामने यहाँ पर दो option आपको दिखाई देंगे, सबसे पहला option आपको दिखाई देगा before, और दूसरा option आपको दिखाई देगा after, अब before में आप देखेंगे, यहाँ पर 0pt है, और after में यहाँ पर 8pt है ऐसा क्यों है तो मैं आपको दिखा देता हूँ आप देखेंगे दोनों paragraph के बीच में हमें यहाँ पर स्पेस दिखाई दे रहा है यह बिसे कि हमारा 8pt का यहाँ पर स्पेस है आफ्टर का मतलब इस paragraph के बाद जो भी स्पेस होगा वो यहाँ पर 8pt का होगा अगर मैं इसको यहाँ पर 0 कर देता हूँ तो आप देखेंगे इस स्पेस हमारा यहाँ पर खत्म हो जाए गया तो वापस हमें इसे control z करते हैं अब first paragraph पर यहाँ पर क्लिक करके हम before वाले option को जैसी आप increase करेंगे तो आप देखेंगे यह उपर की तरफ से हमें space दे रहा है यानि paragraph के पहले हमें यह space increase कर रहा है और इसी तरीके से अगर इस paragraph के बाद हमें space चाहिए तो हम यहाँ पर use करेंगे after after को जैसे हम increase करेंगे तो आप देखेंगे इस paragraph के बाद यहाँ पर रीचे की तरफ space भड़ता चला जा रहा है तो इस तरीके से आप paragraph के indent और spacing का यहाँ पर use कर सकते हैं indent और spacing का use करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक छोटा सा arrow दिखाई देगा इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ settings आपको दिखाई देगी जिसमें आप देखेंगे आपका left, center, right और justify का alignment आपको दिखाई देगा तो यह basically alignment आपके home tap पर भी होते हैं जिसके बारे में मैं पहले बता चुका हूँ मैं फिर से आपको इसको clear कर देता हूँ जैसे माल लिजए हमारे पास जो भी paragraph है हम यहाँ से चले जाते हैं home tap पर और यहाँ पर आपको दिखाई देगा left alignment हम सबसे पहले यहाँ से थोड़ा सा space कर लेते हैं ताकि हमें paragraph में left और center alignment के बारे में पता चले तो इस paragraph पर हमें सबसे पहले क्लिक करना होगा paragraph पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे हमारा सबसे पहला alignment है left इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर पहले से हमारा left alignment है वो adjust है यहाँ पर इसके बाद अगर हम यहाँ पर center पर click करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पूरे paragraph का जो alignment होगा वो center से start हो जाएगा इसके बाद अगर आप right side पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे paragraph का alignment है वो right side में आप अरज़स्ट हो जाएगा और इसके बाद अगर आप justify का use करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर paragraph का sequence और यहाँ का paragraph का sequence दोनों equal हो जाएगा यहाँ पर gap है तो जिसे यहाँ पर हमें space दिखाई दे रहा है तो आप इन सबीच alignments का यहाँ पर use कर सकने हैं वही सेम alignment मैं आपको दिखा दू पेंज लियाओ टैप पे इस setting में भी आपको देखने को मिलता है अभी हमने recently justify alignment का use किया है तो यहाँ पर आप देखेंगे justify alignment हैं दिखाई दे रहा है left को select करके जैसे यहाँ बटन पर click करेंगे तो आप देखेंगे वापस से हमारा alignment यहाँ पर left side में adjust हो गया तो इस तरीके से आप यहाँ पर alignment का use कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं outline levels की कि आप outline level कैसे create कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर हम gaps को खतम कर लेते हैं जैसे मालेजे gaps को खतम करने के बाद हम इन में सही किसी text को heading में convert कर लेते हैं जैसे मालेजे हम इसको select किया और यहाँ से हमने cut कर दिया इसी तरीके से second word में से भी हमने कुछ word को select करके यहाँ से paragraph में heading बना दिया और इस वाले heading को यहाँ पर click करके हम चले जाएंगे वापस से page layout के उसी settings पर और यहाँ पर आप देखेंगे अभी हमारा जो outline level है वो आप देखेंगे body text आपको दिखाई दे रहा है इस पर click करके जैसे यहाँ पर आप level 1 को select करके यहाँ पर इसे ok button पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक arrow दिखाई देगा इस arrow button पर जैसे आप click करेंगे तो होगा कि आपका जितना भी paragraph होगा वो आपका इसी line में सिमट जाएगा इसके बाद इस arrow पर जैसे आप दुबारा से click करेंगे तो आप देखेंगे आपका पूरा पूरा paragraph यहाँ पर आपको वापस से दिखाई दे जाएगा इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं यहाँ पर second option की तो यहाँ second वाले option पर click करके अगर हम यहाँ पर इसे level 2 define कर देते हैं जैसे मा लिजे हम यहाँ से वापस से body text को select करके यहाँ पर level 2 को define करके यहाँ पर okay button पर click कर देते हैं तो आप देखेंगे इसके नीचे भी यहाँ पर एक arrow पर दिखाई देगा इस arrow पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आप पूरा paragraph यहाँ पर सिमट जाएगा और अगर आप इस वाले drop down पर click करेंगे तो आप देखेंगे वो जो हमारा second वाला level था वो भी इसके इंदर सिमट जाएगा और जैसे आप इस plus icon पर click क कि तरीके से और कितने तरीके से यूज किया जाता है इस वीडियो में हम सिर्फ paragraph के indent और spacing की बात कर रहे हैं तो हम सिर्फ अभी उसी चीज़ को cover करेंगे इसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक और option यहाँ पर दिखाई देगा indentation का इसके बाद आप देख करते हैं अब देखेंगे हमने यहाँ पर कुछ paragraph यहाँ पर insert कर लिया है अब इस paragraph की मदद से मैं आपको बाकी के options क्लियर करूँगा तो इसके लिए हम पूरे paragraph को एक बार select कर लेते हैं Ctrl A करके मैंने पूरे matter को एक बार select कर लिया है layout tab कर जा करके यहाँ पर वापस से उसी settings और आपको दिखाए देगा mirror indent यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको दो option change हो जाएंगे left और राइट की जगह यहाँ पर आपको दिखाए देगा inside और outside का अप inside और outside का क्या मतलब है वो मैं आपको clear करता हूँ जैसे मान लिजे inside की अगर मैं बात करूँ तो inside होता है आपका left side और outside की अगर मैं बात परूँ तो outside होता है आपका right side जैसे मालीजे mirror indent को मैंने यहाँ पर check mark किया है check mark करने के बाद यहाँ पर मैं इसके check mark करने के बाद मैं यहाँ से size को increase कर लेता हूँ मालीजे इससे मैंने 1.5 कर दिया और नीचे से outside मैंने इसका 0.1 cm रखा इसके बाद हम यहाँ पर नीचे की तरफ okay बटन पर click करेंगे okay करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे हमारे left side का जो margin space है वो यहाँ पर काफी जादा increase हो चुका है नीचे की तरफ अगर हम second page की बात करें page number 2 की इसके बाद अगर हम page number 2 की बात करें तो आप देखेंगे page number 2 पर यहाँ पर था बिल्कुल वहीं पर ही adjust है और इसके बाद अगर हम page number 3 पर जाते हैं तो आप देखेंगे same उतना है space यहाँ पर आपको दिखाई देगा जो की page number 1 पर था अगर आप और next page पर जाते हैं तो आप देखेंगे four number page पर यहाँ पर आप देखेंगे बिल्कुल space का यहाँ पर कोई फरक नहीं पड़ा तो इसका आप फाइदा मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप binding करते हैं तो binding करते समय हमें एक page का जो margin होता है वो ज़ादा रखना पड़ता है और एक page का margin हमें कम रखना पड़ता है ताकि हमारा जो matter है वो binding करते समय यहाँ पर दबेना इस वज़ा से हम इस option का यहाँ पर use करते हैं इसके बाद हम इसे control Z करके इसे वापस से normal कर लेते हैं जैसा यह पहले था next option का use करने के लिए हम सभी matter को select कर लेते हैं select करने के बाद इस वाले option पर वापस से click करते हैं और यहाँ पर आपको special का एक option दिखाई देगा इस पर आप click करेंगे तो click करने के बाद यहाँ पर drop down में आपको दो option दिखाई देंगे जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाई देगा first line का और दूसरा आपको दिखाई देगा हैंगी का तो सबसे पहले हम clear करते हैं first line, first line को यहाँ पर select करके यहाँ पर जितना भी size अपने हिसाब से आप रखना चाहें उतना आप यहाँ पर रख सकते हैं मालिजे हमने इसको 1.2 cm रखा और इसके बाद हम इसे यहाँ पर OK पर click कर देते हैं जैसी में यहाँ पर OK बटन पर click करेंगे तो आप देखेंगे सभी paragraph की जो first line है वो यहाँ पर 1.2 cm right side में खिसक चुकी है तो इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि आपके document में जो आपका first line है वो right side में थोड़ा सा margin छोड़ करके represent हो तो आप इस option में यहाँ पर use कर सकते हैं हम यहाँ पर control Z करके इसको वापस से normal कर लेते हैं और इसके दूसरा option की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पर हम वापस इसी option पर click करेंगे और यहाँ पर चला जाएंगे special के hanging option को select करेंगे hanging option को select करने के बाद यहाँ पर आप जो भी size रखना चाहिए अपने इस आप से रख सकते हैं फिलाल इसको by default 1.27 cm ही रहने देते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम ok बटन पर click कर देते हैं यह जो option था यह बिल्कुल इसका opposite था यहाँ पर आप देखेंगे जो इसकी first line होगी वो right की बजाए left side में आपको 1.27 cm यहाँ पर आपको देखेंगे यह shift हो गई है तो यह option basically first line का बिल्कुल opposite था यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो first line है यहाँ पर right side की बजाए left side में adjust हो गई है 1.27 cm आप paragraph में जहाँ भी देखेंगे paragraph की जो पहली line होगी वो right side की बजाए है यहाँ पर left side में 1.27 cm adjust हो जाएगी इसके बाद एक option आपको दिखाई देगा यहाँ पर spacing का spacing के बारे में मैं पहले आपको बता चुका हूँ इसका भी same वही काम है यहाँ पर हम बात करते है line spacing की यहाँ पर आप line spacing के drop down पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा सबसे पहला option single single को जैसे आप यहाँ पर select करेंगे single का मतलब आपको यह single line का space generate करके देगा इसको select करके जैसे यहाँ पर ok button पर आप click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जितना भी paragraph था वो single line space में आपर adjust हो जाएगा इसी तरीके से अगर हम इसके दूसरी option की बात करें तो दूसरी option आपको दिखाई देगा 1.5 line का space इस पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो भी document होगा वो 1.5 lines का यहाँ पर space generate करके देगा यहाँ पर ok button पर जैसे हमें आपको डिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर 1.5 line का यहाँ पर आपके सामने space दिखाई देगा इसके बाद अगर मैं आपर तीसरी option की बात करें तो हम वापास से उसी option पर click करते हैं तीसरी option आपको दिखाई देगा डबल लाइन का इसको अगर आप click करेंगे तो आपके line के बीच में यहाँ पर double line का space आपको दिखाई देगा तो मैं इसको भी आपको दिखा देता हूँ जैसे यहाँ पर ok button पर click करेंगे देखेंगे उसी के हिसाप से आपका जो document है वो यहाँ पर अपने आप उस size को adjust कर लेगा इसके बाद आप देखेंगे आपर next option है आपका exactly exactly पर अगर आप click करके आपर ok कर प्रेस करेंगे तो by default इसका जित्मा size होना चाहिए by default आपको 12pt का ही size generate करके देगा इसे ok button पर click करेंगे तो आप देखेंगे इसका जो normal size होना चाहिए यह उतना ही size आपको यहाँ पर represent करके देगा इसके नीचे की तरफ अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा एक और option आपके सामने दिखाए देगा multiple का तो multiple option को select करके आप यहाँ पर जितनी भी line का space देना चाहे जैसे भी यहाँ पर 3 line का space है आप यहाँ पर 3.5 line का 4 lines का space जितना भी देना चाहे उतना यहाँ पर select करके यहाँ जैसी ok button पर click करेंगे तो उतना ज़्यादा space आपको यहाँ पर दिखाई देगा तो इसका मतलब आप यहाँ पर customize कर सकते हैं अपने हिसाब से जो इतना भी आप space यहाँ पर देना चाहें लाइन के बीच वो यहाँ पर customize करके इसको represent करा सकते हैं इसके बाद हम next option की बात करते हैं तो document को पूरा select कर लेते हैं select करने के बाद इस option पर वापस से click करेंगे click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा don't add space between paragraph of the same style मतलब इसका मतलब यह है कि आप यहाँ पर देखेंगे हमारा पहला paragraph और यहाँ पर हमारा दूसरा paragraph आपको दिखाई दे रहा है इसकी बीच में जो भी space हमें दिखाई दे रहा है मैं इस space को यहाँ पर खत्म करना चाहता हूँ तो उसकी लिए मैं इस option का यहाँ पर use करूगा पूरे matter को एक साथ यहाँ पर select करूगा control A से इसको select करने के बाद यहाँ पर इस option को select करने के बाद इस वाले option पर tick mark करूगा और tick करने के बाद यहाँ नीचे मैं OK बटन पर click करूँगा जैसी यहाँ पर मैं OK बटन पर click करूँगा तो आप देखेंगे हमारे paragraph के बीच का जो भी space था वो यहाँ पर finish हो चुका है यहाँ आप paragraph के बीच में space नहीं देना चाहते तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे किसी भी paragraph के बीच में कोई भी space आपको दिखाई नहीं देगा तो इस तरीके से आप इसके सभी options का यहाँ पर use कर सकते हैं